सुबह की गुड मॉर्निंग। तो सुबह जब मैं पूजा करके नीचे उतरी तो सब्जी वाला खड़ा था। तो सब्जी वाले भैया से मैं पूछी, क्या सब्जी है? तो उन्होंने कहा, बोल, भाजी है। तो भाजी है, कौन सी भाजी है? तो पालक भाजी। तो मैं बोली, दे दो। तो पता है मैं कितने के लिए पालक भाजी है? पाँच रुपये की। पाँच रुपये में ढेर सारा दे गए। एकदम छोटा छोटा पत्ता था, सॉफ्ट था। तो फिर मेरे को लगा क्यों ना कुछ रेसिपी इससे बना ली जाए जो नाश्ते में सभी को पसंद भी आए और हेल्दी भी हो। तो अच्छी तरह से इसे साफ़ करना था, क्योंकि अभी का सीज़न में क्या होता है कि ढेर सारी ना जड़ में मिट्टी लगी होती है और किरकिर हो जाता है थोड़ा सा। तो इस तरह से पहले एक एक करके पत्ता को निकालना था, साफ़ करना था। तो सारी भाजी को हमने अच्छी तरह से साफ़ कर लिया था। हमारे यहाँ इसे तो पालक साग भी कहते हैं और भाजी भी कहते हैं। आपके यहाँ इसे क्या कहते हैं? तो अब इसे अच्छी तरह से धो लेना है। दो से तीन बार करके धोएंगे। दो से तीन बार में जो भी इसमें मिट्टी होगा ना वो पूरा निकल जाएगा अच्छी तरह से। इस तरह से कोई भी एक बड़ा बर्तन ले लें, क्योंकि मैं तो छोटा सा टोपिया ली हूँ इसलिए कि इस क्वांटिटी बहुत ज़्यादा कम है पालक की, तो आसानी से हो जाएगा। दो से तीन बार करके धोएंगे तो इस तरह से निकल जाएगा गंदगी। जब भी फ्रिज में पालक रहता है तो समझ में नहीं आता है कि इससे क्या बनाया जाए। तो मेरे दिमाग में आया कि नहीं, क्यों ना इसे कुछ अच्छी ऐसी रेसिपी बनाए जो किसी को पता ही नहीं चले कि इसमें पालक डली हुई है। तो देखिए अच्छी तरह से हमने इसे धो लिया दो से तीन बार। अब फिर एक बार हल्का हल्का ना नीचे पानी जब मैं पलटी तो उसमें मिट्टी था, तो लगा एक बार और धो लिया जाए। अभी का सीज़न में क्या होता है, एकदम छोटे छोटे साइज़ का पालक आता है। तो अब ये धुल किया है, हमने बर्तन को भी धो के रख दिया है। अब इसे कट करेंगे। तो कट किस तरह से करना है, छोटे छोटे में कट करना है, जितना बारीक हो सके। और बारीक नहीं भी होगा ना तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आसानी से। तो एक बार मैं ढेर सारा नहीं लेना था, थोड़ा सा मैं कम कर दी। कम करने के बाद बस इस तरह से कट करके फिर कट करूँगी। इस तरह से बंच बना के कट करेंगे ना तो आसानी से हो जाएगा। तो पूरे पालक को इसी तरह से कट कर लेना है। तो पूरा पालक कट चुका है, थोड़ा सा बचा हुआ था और हमने बारीक कर लिया है। साथ में ही अब क्या करेंगे, एक प्याज भी काट लेंगे। प्याज को भी छोटे में कट करना है इस तरह से। तो प्याज कट गया, आप इसमें अदरक डाल सकते हो, लहसुन डाल सकते हो, जो है आपके पास वो डाल दे, लेकिन आज मैं अदरक और लहसुन इसमें नहीं डाल रही हूँ। साथ में थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती भी ले लेंगे। इस तरह से धनिया पत्ती को भी धो के काट लें। डंठल है तो डंठल भी चलेगा। तो अब क्या करेंगे, आटा निकाल लेंगे। तो आप अपने फैमिली के अकॉर्डिंग आटा लें। मैं आज यहाँ पे दो कप ले रही हूँ। दो कप में सात से आठ पराठा बनके रेडी हो जाएगा।
अब इस आटा में क्या करेंगे, जो पालक कटा हुआ है वो पालक को डाल देंगे। साथ में ही प्याज और धनिया पत्ती भी डाल देंगे। तो ये चॉपर थोड़ा सा अब क्लीन कर लेती हूँ, धो के इसे स्टैंड में लगा दूँगी। तो फिर जब भी कट करना होगा तो फिर क्लीन ही रहेगा। अब इसमें कटा हुआ प्याज और धनिया पत्ती भी डाल देंगे। साथ में क्या करेंगे, मसाला भी डालेंगे। तो मसाला में सबसे पहले नमक डाल देंगे, थोड़ा सा डालेंगे अजवाइन और मंगरेला, जिसको काला जीरा भी कहते हैं, ज़्यादा नहीं डालना है, आधा चम्मच। अब साथ में चुटकी भर हल्दी पाउडर, हल्दी पाउडर डालना भूल गई थी, और खस्तापन के लिए थोड़ा सा तेल, थोड़ा सा तेल में आसानी से हो जाएगा। अब पालक है तो इसमें अब पानी ना डाल के अच्छी तरह से पहले मिक्स करेंगे, इस तरह से मसल मसल के मिक्स करेंगे, ये अपने आप गीला हो जाएगा। तो फिर ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा थोड़ा इसमें पानी डालेंगे और पानी डाल के मीन्स एकदम कड़ा ही आटा लगाना है, क्योंकि पालक साग रहने के कारण वो पानी छोड़ेगा तो गीला हो जाएगा, तो इस बात का भी ध्यान रखना है। तो अभी आटा लग के रेडी हो गया, थोड़ा सा सॉफ्ट ही लग रहा है। मैं सख्त करने की कोशिश करी लेकिन एकदम गीला हो गया है। तो बस वैसे ही अब इसी तरह से छोड़ देंगे। तो अब पराठा बनाएंगे। तो पराठा बनाने के लिए क्या करेंगे, पहले लोई लेंगे छोटे साइज़ का। अब इस तरह से हल्का हल्का हाथ में चिपकेगा तो चिपकने से पहले क्या करें, थोड़ा सा ना सूखा आटा लगा लें। सूखा आटा लगाने से क्या होगा कि बेलने में आसानी। तो अब क्या करेंगे, अब बेल लेंगे। तो इस तरह से हल्का सूखा आटा लगाने से क्या होता है कि अच्छी तरह से पतला बेला जाता है। तो अब ये बेल लिया है हमने, तो अब इसे सेक लेंगे। तो सेकने का तरीका है नॉर्मल, जैसे हम लोग पराठा सेकते हैं बस वैसे ही सेकना है। तो जब एक साइड सिक जाएगा तो अब इसे पलट लेंगे। पलट के दोनों साइड अच्छी तरह से हल्का हल्का तेल लगा के गोल्डन होने तक सेक लेना है। तो अभी दोनों साइड पराठा अच्छी तरह से सेक चुका है। सेकने के बाद कलर भी बहुत ही सुंदर आया है। तो अब इसे निकाल लेते हैं। निकालने के बाद बाकी का भी सेम ऐसे ही सेक लेंगे। तो अब इसे मैं सर्व कर रही हूँ आलू चने की सब्जी। थोड़ा सा एक कटोरी के लगभग चना का सब्जी बचा हुआ था, उसमें क्या करी मैं एक उबला हुआ आलू डाल दी। आलू डाल के थोड़ा सा मसाला टमाटर डाल के सीटी लगा दी। तो ये सब्जी भी यूज़ हो गया और खाने में टेस्टी भी लगेगा। छोटा सा कटोरी में एक कटोरी था, सब कोई को होता भी नहीं था, इसलिए मैं दो पीस इसमें आलू डाल दी। अब ये पराठा भी बन के रेडी हो गया है। साथ में इसके साथ मैं मिर्ची की अचार भी लगा रही हूँ, जो बहुत ही खाने में टेस्टी लगता है। लाल मिर्ची की अचार अभी मैं हाल में ही बनाई थी, आप देख सकते हैं कलर बहुत ही सुंदर आया है। तो अब मैं आपको खा के बता रही हूँ कैसा बना है। बहुत ही टेस्टी लग रहा है, एक नंबर बना है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।